गर्मी लग रही है। इस गर्मी में सबसे ज़्यादा मन करता है कि यार काश कहीं से एक ठंडी कोका कोला की बॉटल मिल जाए। मन करता है कि नहीं? अगर आप न्यूजीलैंड और या ऑस्ट्रेलिया में हो नेक्स्ट टाइम तो ये बिल्कुल पॉसिबल है। करना कुछ नहीं है, एक किसी भी कोका कोला की वेंडिंग मशीन पे जाना है, वो अपने जेब से मोबाइल निकालना है, मोबाइल में जो बिटकॉइन का वॉलेट है उसे खोलना है, जो वेंडिंग मशीन पे कोड है उस उस कोड को स्कैन करना है, बिटकॉइन से पेमेंट हो जाएगी, ठंडी ठंडी बॉटल आपके हाथ में आ जाएगी और प्यास आप बुझा सकते हो। पॉसिबल है यार। कोका कोला एमाटिल एक बहुत बड़ा बॉटलर है न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया का, उसकी 2000 से ऊपर वेंडिंग मशीन्स हैं, तो वहाँ पे पॉसिबल है। उसने टाई अप किया एक साइलो मोबाइल वॉलेट है, क्रिप्टो वॉलेट है, इनफैक्ट न्यूजीलैंड बेस्ड, तो उसके साथ उसने पेमेंट इंटीग्रेशन का टाई अप किया है। तो इजीली वहाँ पे कोई भी अपने साइलो वॉलेट, जिसके ऑलरेडी इनफैक्ट ढाई लाख से ऊपर उसके यूजर्स हैं, तो अपने वॉलेट के थ्रू कोई भी आदमी जाके अब कोका कोला खरीद सकता है बहुत ही आसान तरीके से। दोनों का ऑब्जेक्टिव एक ही है कि यार अगर क्रिप्टो को मास अडॉप्शन की तरफ बढ़ना है तो अल्टीमेटली बिटकॉइन से जब तक आदमी ब्रेड, बन, मक्खन, कोका कोला जैसी चीज़ें, रोज़मर्रा की चीज़ें नहीं खरीदेगा, तब तक मास अडॉप्शन नहीं होगा। तो they really want you know this to get mass adopted, so so it's a good sign. Next time New Zealand Australia में आप जाके कोक पी सकते हैं। दूसरी एक राहत भरी खबर ये आ रही है कि हम लोग हमेशा मास अडॉप्शन की बात करते हैं कि इंस्टीट्यूशंस कब क्रिप्टो में उतरेंगी। फिडेलिटी एसेट मैनेजमेंट कंपनी है, 2.5 ट्रिलियन यूएस डॉलर का वो एसेट देखते हैं, दुनिया की सबसे बड़ी एसेट मैनेजमेंट कंपनी है, उनकी एक डिजिटल एसेट एक उनकी विंग है। उन्होंने एक सर्वे किया जिसमें उन्होंने यूरोप और अमेरिका में 800 से ऊपर इंस्टीट्यूशंस को सर्वे किया और उस सर्वे में ये पाया कि 45 परसेंट इंस्टीट्यूशंस यूरोप में ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं डिजिटल एसेट्स में और 27 परसेंट जो है वो यूएस में they are already invested in digital assets. और जो नहीं है उनमें करीब 80 परसेंट के करीब जो है वो इंटरेस्टेड हैं और फ्यूचर में वो प्लान कर रहे हैं डिजिटल एसेट्स में इन्वेस्ट करने के लिए। है ना गर्मी में ठंडक भरी एक खबरें, ठंडक भरी राहत। तो अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक और रीट्वीट ज़रूर करेगा। Thank you very much.